एक शहर में तीन दोस्त रहा करते थे, वरुण, रुद्रा और मायरा। मायरा से दो जन प्यार किया करते थे, रुद्रा और वरुण। लेकिन मायरा को सिर्फ रुद्रा पसंद था, उसे वरुण बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। एक दिन वरुण सोचता है, मैं मायरा को जल्दी प्रपोज करूंगा और उससे शादी कर लूंगा। ये सोचकर वो एक दिन मायरा को प्रपोज करने के लिए जाता है। तभी वहाँ पर रुद्रा आ जाता है और वो मायरा से कहता है, मायरा मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो मायरा कहती है, हाँ हाँ मैं भी तुमसे प्यार करती हूँ और मैं तुमसे शादी करूँगी। ये बातें सुनकर वरुण को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो एक दिन मायरा से कहता है, मायरा मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। तो मायरा कहती है, सुनो मैं सिर्फ रुद्रा से प्यार करती हूँ और मैं उससे शादी करने वाली हूँ, अब तुम मेरे रास्ते से हटो। इतना कहकर मायरा वहाँ से चली जाती है। इसके बाद वरुण सोचता है, उस रुद्रा ने मेरे सारे अरमानों पे पानी फेर दिया, उसने मायरा को प्रपोज कर दिया, अब मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। इतना कहकर वरुण एक प्लान बनाता है और वो एक जूस में जहर मिला देता है और वो उस जहरीले जूस को रुद्रा के पास लेकर जाता है और वो रुद्रा से कहता है, सुन मेरे यार, तेरी शादी मायरा से होने वाली है, इस खुशी में मैं तुझे जूस पिला रहा हूँ, ये ले इस जूस को पी जा। फिर रुद्रा कहता है, ठीक है। इतना कहकर रुद्रा उस जूस को पी लेता है और रुद्रा की वहीं पे मौत हो जाती है।